हमेशा मुस्लिम वेडिंग के बारे में सोचते ही फूलों की चादर की एक तरफ़ दूल्हा और दूसरे तरफ़ दुल्हन को इमेजिन करते हैं हम लोग, लेकिन मैं आपको बता दूँ कि ऐसा कुछ भी नहीं होता है। बॉलीवुड ने हम लोगों को बिगाड़ रखा है बस, क्योंकि मुस्लिम वेडिंग ऐसी बिल्कुल भी नहीं होती है। और क्योंकि हमेशा से मेरे बकेट लिस्ट में था कि मैं एक मुस्लिम वेडिंग तो ज़रूर अटेंड करूँगा तो फाइनली जब मुझे मौका मिला तो मुझे पता चला, भाई साहब ऐसा कुछ भी नहीं होता जैसे बॉलीवुड मूवीज़ में दिखाते हैं। दूल्हे को मंडप पे बैठने के बाद अपने क्रेडिट कार्ड पेमेंट्स अगर याद आ जाए ना तो वो वहीं पे बैठ के अपने क्रेडिट कार्ड पेमेंट्स क्लियर करता है। तो खैर, जब मैं फाइनली स्टेज पे पहुँचा, तब मुझे पता चला कि निकाह कबूल किया जाता है, वो एक्चुअली आमने सामने बैठ के नहीं किया जाता है अलग अलग निकाह कबूल किया जाता है। और उसमें भी सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ ये होती है कि लड़का बाद में निकाह कबूल करता है, लड़की का कंसेंट पहले लिया जाता है, लड़की पहले निकाह कबूल करती है, फिर लड़के से निकाह कबूल किया जाता है and then the marriage is done. उसके बाद जाके सब कुछ होता है। तो मेरे लिए तो ये बहुत ज़्यादा शॉकिंग था। और सच बताऊँ तो इस शादी में खाने के बाद जो मुझे सबसे ज़्यादा चीज़ पसंद आई, मेरी सबसे फेवरेट चीज़ थी विदाई, क्योंकि बहुत ही ऑथेंटिक तरीके से विदाई हुई थी, बढ़िया पालकी में। और वैसे मैं आपको एक बात और बता दूँ कि।